हेलो एब्रीवान वेल्कम बैक तो दिवाइन टैरो कैसे हैं आप सभी लोग आई होप आई विश आई प्रे कि आप सब बहुत अच्छे होंगे गाइस सो आज की जो रेडिंग करने जा रही हूँ इस रेडिंग में देखोंगे कि आपके पर्सन के डीफ फीलिंग्स क्या है ठीक है डीफ फीलिंग्स उनके गहरे राज क्या है जो आपको बताते नहीं इस रिष्टे को लेकर के वो सच में क्या फील करते ठीक है दूसरा face जब वो आपसे बिछर जाता है ठीक है उसके बाद जो उसको deeply truly feel होता है आप वो किससे like बता नहीं सकता है in fact वो आपसे भी share नहीं करता है या नहीं करती ठीक है अपसे दूर होने के बाद ठीक है या अभी आप contact में हो नहीं हो या on and of contact चल रहा है उनकी deep feelings क्या है deeply वो क्या सोचते हैं आपके बारे में ठीक है सो कार्ट सम शक्लिंग के बादी लेंगे राइट सो चली देख लेते हैं divine universe angels काइट करें और बताएं मुझे मेरी वीवर्ज जिस विस्त्री पुरुष का ध्यान कर रहे उस person की feelings क्या है giving and receiving okay number six की energy आई है so love तो है ठीक है प्यार तो करते भाई इससे आप निगलेट नहीं कर सकते definitely आप दोनों के बीच में अभी कुछ भी situation क्यों ना चल रहा हो ऐसा लग रहा है कि आप अपने person के साथ काफी जादा deep love में थे ठीक है definitely काफी जादा love था आप दोनों के बीच में okay currently आप दोनों हो सकता है knock on check में हो या एक दूसरे से अपनी feelings बता नहीं रहे हो एक दूसरे के heart को आप दोनों ने hold कर लिया है ठीक है वह अपनी comfortable zone में है अपने heart को hold करके आप अपनी comfortable zone में हो अपने heart को hold करके आप दोनों ही एक दुसरे से अपनी feelings नहीं बया कर रहे हो बटे वेक्ति जो है आपके लिए बहुत ही protective feel करते हैं बहुत ही अच्छा feel करते हैं महसूस करते हैं आपको ठीक है आपके लिए रिष्टा बहुत माइने रखता है जितना माइने आपके लिए रखता ये रिष्टा definitely आपके person के लिए भी उतना ही जादा माइने रखता है ठीक है आप से ये बोले ना बोले वो एक अलग बात है बड़े वेक्ति बहुत जादा अपने heart को protect करते हैं किसी और से attach होने के पहले ये दस बार सोचते हैं हो आप दोनों में positivity है ठीक है healing energy ऐसा लग रहा ही वेक्ति ना इस वक्त अपने heart को heal करना चाहते जो भी situation चल रही है आप दोनों के बीच में बड़ ये वेक्ति इस समय काफी जादा active है और अपने heart को heal करने में जादा ध्यान दे रहे ठीक है ऐसा लग रहा है कि इनके जीवन में बहुत सारी ऐसे events है चीजे है जो इनको करनी है चल रही है इनके life में ठीक है बट इनका पूरा का पूरा ध्यान ऐसा लग रहा है वो स्रिफ वो स्रिफ आपकी तरफ है ठीक है definitely इनकी healing हो रही है इस समय अवेकन हो रहा है ठीक है और results जो है ऐसा लग रहा है काफी positive हाने वाला है यह व्यक्ति काफी लंबे समय से खुद को heal कर रहे है ठीक है और यह चाहते हैं कि इस रिष्टे में जो gap आया है इस बीच आप भी heal हो जाओ काफी जादा knowledgeable person है इनको books read करना काफी अच्छा लगता है और यह हर वक्त कुछ ना कुछ read करते रहते है ठीक है ऐसा लग रहा है इनका काम भी reading के related हो सकता है ठीक है read करना या फिर पढ़ाना या senior हो सकते हैं किसी office में या काफी knowledgeable person है ठीक है काफी अच्छे post में हो सकते है या teacher है या आप teacher हो या कहीं के professor school college कहीं भी भी लेकिन ये कुछ पढ़ाते जरूर है ठीक है या लोगों को guide करते है TL हो सकते है team leader हो सकते है ऐसा लग रहा है बहुत सारी चीज़े इनके under में आती है ये control करते हैं सारी चीज़ों को ठीक है और लोगों को बताते हैं guide करते हैं किस तरीके से एक mother की तरह एक father की तरह इनका काम जो है वो guide करना हो सकता है लोगों को guide करना ठीक है अपने काम के प्रती बहुत जादा ये वेक्ति active रहते हैं और इस बज़े से ये वेक्ति जो है अपने life में बहुत सारी चीज़े जो है वो receive भी करते हैं ठीक है award हो गया या किसे तरीके की कोई बहुत बड़ी जीत भी इनको मिली होगी अपने past life में ठीक है definitely ये वेक्ति जो है काफी महनती है hard work करते है ठीक है हाला भी इनको दे ठीक है हाला कि सामने वाले से जितना ये expect करते है उतना love शायद इनको नहीं मिल पाता ठीक है उतना जादा ये receive नहीं कर पाते जिसके कारण sometimes इनके मन में बहुत सारी चीज़े जो है वो उल्ज़न में रहती है क्या ये करना सही है नहीं है अपने हार्ट को ही है प्रोटेक जरूर कर रहे है और आप दोनों में जो है वो healing period चल रहा है अशा लग रहा है आप दोनों की healing हो रही है आप दोनों ही healed हो ठीक है आपके person का heart chakra heal नहीं है definitely आपके person का heart chakra heal नहीं है जिसके वज़े से ये confuse है number seven represents हुआ है definitely यह वेक्ति confused नजर आ रहे है numbers जो इनके birth number में शामिल हो सकते हैं ठीक है या इनके birth month में जैसे आप से resonate हो आप ले लेना number 6, number 9, number 15, number 7 and number 5 number 7 and number 2 represent हुआ है ठीक है so इनको ना अपने life में सही mark नजर नहीं आ रहा है एसा लग रहा है वेक्ति बहुत लंबे समय से चाहा रहे है कि इनको कोई रास्ता दिखाए ठीक है इनको कोई सही रास्ता दिखाए कोई सही पात दिखाए कि इनको किस पात पे चलना चाहिए किस रास्ते पे चलना चाहिए जिससे इनको इनकी मनजील मिले ठीक है इनको वो सारी चीजे मिले जो ये पॉर्षन अपने लाइफ में चाहते हैं ऐसा लग रहा है बहुत लंबे समय से इस पॉर्षन को वो सारी चीजे नहीं मिली है ठीक है जिसके वज़े से ये पॉर्षन जो है काफी जादा confused भी रहते है और अभी तक ये decide नहीं कर पाए हैं कि इनको क्या करना है हाला कि आना आपके पास ही है love आपके साथ ही feel करते है इनको ना like ऐसा feel होता है कि जब आप इनके आसपास रहते हो ये बहुत comfortable feel करते है जो लगता है सुरकछा महसूस करते है इनके आसपास कोई है, ठीक है, कोई positive उर्जा है, जो इनको protect कर रही है, कुछ ऐसा भी ये feel करते हैं, ये person, definitely ये feel करते हैं, ठीक है, okay, inverse बताएं, इनके intention क्या है, इनके intention क्या है, इनके true intention बताएं, universe, seven of wands, king of wands, okay, so ये person जो है ना, महनत करना चाहते, ठीक है, definitely, काफी hard working person है, इसा नहीं लग रहा है कि ये वेक्ति भागते हैं, ठीक है, ऐसा लग रहा है कि ये वेक्ति को ऐसा महसूस होता है, कि आप इनको नहीं समझते हो, ठीक है, आप like इनको justice नहीं देते हो, इस रिष्टे में like equal give and take आप नहीं करते हैं, जिसकी वज़े से इवेक्ति जो है, sometimes जो हैं किसी तरीके का justice चाहते हैं ठीक है definitely justice चाहते हैं और चाहते हैं कि आप दुनों का रिष्टा बहुत ही beautiful रहे Cancer Scorpio Pisces हो सकती है इनकी राशी मीन राशी हो सकती है ठीक है justice है and definitely two of cups so इस love relationship में किसी तरीक cheating धोखा या betrayal energy आपने अगर face करी है ना आने वाले two months में ये रेक्ति आपको approach कर सकते है ठीक है आप दोनों के 20 से जो ये negative energy है वो निकल सकती है ऐसा लग रहा है कि आप दोनों ही कहीं ना कहीं किसी negative उर्जा का सामना कर चुके हो past में ठीक है और इस time पैसा लग रहा है कि आप दोनों की ही healing हो रही है आप दोनों कहीं कहीं past में कुछ negative उर्जा का सामना कर चुके हो ठीक है और इस time आप दोनों की healing हो रही है इन्वेस मुझे बताएं कि इनका action क्या होगा इस strength का card है लियो हो सकती है आपके person की राशी लियो हो सकती है आपके person की राशी ठीक है लियो यानि कि sing राशी हो सकती है ये वेक्ति पर ना जानते हैं बहुत ही strength रखते हैं अपने अंदर ऐसा लग रहा है कि ये चिजों को समझते हैं एक जुझों को सुनते हैं अपके person ठीक है कि क्या चीजे सही है क्या चीजे गलत है ये आपको पूरी तरीके से गलत नहीं समझते ।रह इनको पता है कि आपने भी अपने बीते हुए कल में, अपने बीते हुए life में काफी struggle करा है, चाहे वो love life हो, ठीक है, आपने definitely बहुत सारा कस्ट किया है ठीक है, अपने past life में, और ऐसे ही आप like, इतने strong नहीं बने हो, यह वेक्ते भी काफी ज़्यादा खुद को strong बनाना चाहते हैं ठीक है और strong है भी यह ऐसा लग रहा है इनकी जब भी कोई action या कुछ भी चीज़े होती है ना काफी रफ्तार और काफी fast होती है ठीक है यह आएंगे definitely आएंगे two months में ऐसा लग रहा है कि इनकी entry हो सकती है आपके life में ठीक है after two months यह वेक्ति आप को approach कर सकते हैं relationship के लिए आपको justice दे सकते हैं अगर यह आपको छोड के गयते ठीक है अगर आप married भी हो सो definitely two months बाद आप दोनों में सारी चीज़े सही हो सकती है वापस से आप दोनों की family stable family बन सकती है ठीक है अगर इस person के साथ आप married हो आप चाहते हो family create करना ओके अगर आप समय में आप दोनों की बीच में बहुत जल्द वो moment वो चीज़े आप देखोगे ठीक है अपने रिष्टे में जिससे कि आपको यह एसास होगा कि कहीं ना कहीं universe आपको blessed कर रहे हैं और आप भी प्यार deserve करते हो ठीक है definitely आपके life में family stability आते हुई नजर आ रही है ऐसा लग र रिष्टा वापस से develop करना ठीक है वापस से एक और family relationship में आना ठीक है family को भी पता चले यह बाते है आपके person अप चाहते जरूर है ठीक है पास्ट में हो सकता है काफी जदा cheating वाली इनकी energy रही है बट इस time पर यह काफी अच्छा सोच रहे लेकिन कि यह deep feelings में ठीक है मैं ऐस सारी चीजे चल रही है ठीक है कि नाइन अब वेंट का कार्ड है डफनेटल आपके लिए passionate बहुत जादा है बट इंक ऐसा लगता है sometimes कि आएंगे अगर आपसे किस तरीके का अपना love यह आपसे बताए ठीक है जतानी की कोशिश करें सो आप दोनों में again fight हो सकती है या आप भार ला के बीच में चीजे अच्छी नहीं हो सकती है हर बारी आप लिए कुछ कुछ चीजे बहस हो जाती है, एक हपता भी ये रिष्टा अच्छे से नहीं चलता, बालेंस नहीं रदता, तीसरे ही दिन ऐसा पता चलता ही, कि आप दोनों में जगड़ा हो गया है, ठीक है, आप दोनों बातचीत नहीं कर रहे हो एक दूसरे से, तो काफी ज़्यादा problematic situations का स Sagittarius है, ठीक है, definitely a person अब चाहते तो है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि नहीं चाहते, definitely चाहते है, emotions काफी ज़्यादा है, cups की energy है, definitely emotions बहुत ज़्यादा है, इस person के अंदर, ठीक है, so इनके कुछ messages देख लेते हैं, कि messages के through और ये क्या बताना चाहते है, divine clear messages दीचे कि ये person क्या बता मिस्त करते हैं, बट ये बताते नहीं है, I will forgive you, आने वाले समय में ये आपको माफ करेंगे, ठीक है, आप माफ करोगे या ये वैक्ति आपको अपनी तरफ से माफ करेंगे, मैं definitely आप दोने एक दुसरे को forgive करते हुए नजर आ रहे हूँ, ठीक है, माफ करके एक दुसरे के सा जरूर है, ठीक है, you are my soulmate, ये आपको अपना soulmate भी मानते हैं, so claim this energy guys, अगर आप भी इनको अपना soulmate मानते हो, ठीक है, ये इनके deep feelings में है, मैं again कह रही हूँ, ठीक है, so ये अपने heart को protect करते हैं, जैसे कि हमें हाँ पे भी energies मिल रही थी, ठीक है, master के card में भी हमें ये चीजे ये मिली है, कि ये person अपने heart को बहुत जादा protect करते हैं, ठीक है, और अपनी feelings को, जो genuine feelings है, जो ये सक्च में feel करते हैं, आपके लिए वो तो इन्होंने, शायद ही आपको बताया होगा, ठीक है, आप हमेशा अपने intuition के base पे इनको judge करते हो, कि या भी ये सोच रहा होगा, या मेरे लिए ये feel करता है, ये करती है, आप हमेशा इसी तरीके से info like sense करने की कोशिश करते हो, ठीक है, बट reality में देखा जाए, तो ये person कभी भी खुल के अपनी feelings आपको नहीं बताते, सो काफी confused रहते ही हमेशा, thank you for the reason I smile, सो ये आपको thanks जरूर कहेंगे, जब भी ये मिले, ठ लिखा है, आपकी वज़े से इन्होंने अपने life में growth कैसे करना चाहिए, career कैसे stable करना चाहिए, बहुत सारी चीज़ों इन्होंने सिखी है, I love your voice, I feel relaxed, ये आपकी voice सुनना चाहते हो, सकता है किसी wrong number के true, या कहीं किसी social media platform में आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं, ठीक है, और इनको बहुत अच्छा लग रहे है, give me a chance, कि आप ready हो, इनको एक chance देने के लिए, ठीक है, so yes I am ready, आप लिख सकते हो, अगर नहीं चाहते हैं, ठीक है, इस person के साथ, आप नहीं चाहते हैं, ठीक है, उनके लिए बता रही हूँ, जो नहीं चाहते हैं, ये person मेरे life में दुबा इनको ये message दे सकते हो, कि आप मैं ready हूँ, लव के लिए, और मुझे मेरा soulmate चाहिए, ठीक है, मुझे मेरा soulmate चाहिए, इस तरीके से आप clear हो, आप past और present को लेके confused में रहोगे, तो फिर क्या एंटर करेगा आपकी life में, ना past आप आप आएगा, ना future एंटर हो पाएगा, right, so, इसलिए मैं कहा रही हो, कि clear रहे, past चाहिए, तो past की तरफ ध्यान दे, पुराना person चाहिए, because ये पुराने वाले वाले व्यक्ति है, कहीं ना कहीं, आप आप से chance चाहते, ठीक है, so, एक chance तो भई, deserve करते हैं, ये, इनको भी ऐसा लग रहा है, आप दोनों में इतना deep connection था, so, ये तो भई, एक chance तो ये deserve करते हैं, एक chance तो आप इनको दे ही सकते हो, जिसके लिए बहुत जादा प्यार भरी नजरों से आपके तरफ देख रहे हैं, भई, आप कभी तो इनको ये कहोगे कि yes, इस relationship में अभी भी बहुत कुछ है, और हम दोनों इसको मिलके continue कर सकते हैं, love को receive करने के लिए मैं ready हूँ, ठीक है, आप ऐसे भी claim कर सकते हो, ताकि आपके life में जो deserve करता है, जो partner आपको ठीक है, जिसे आप deserve करते हो, universe वही person आपको send करे, ठीक है, so claim ज़रूर करे, like करे वीडियो को, ठीक है, आपके like करने से, like मुझे बहुत motivate feel होता है, और मैं आप ल मैं sometimes like भी करती हूँ, जो चीज़े आप लिख रहे होते हैं, comment box में definitely मैं इन्युवर्स से कहती हूँ, जो ये बच्चा मांग रहा है, जो चीज़े ये आपसे इतने दिनों से like बोल रहा है, pray कर रहा है, so universe आप उसे दे दो, ठीक है, मैं definitely अपने तरफ से जितना efforts हो सकता है, prayers हो सकता है, मैं आप सभी के लिए divine taro family के लिए करती हूँ, ठीक है, so divine taro के family से जरूर से जरूर जुड़े आप ठीक है, आप पहली बार आए हैं, so channel को subscribe करे, like करे, videos को like जरूर करे, comment करे, share करे, ठीक है, ताकि आप दूसरों लोगों को भी थोड़ा heal कर पाओ, ठीक है, so य